हाजी बच्चों कैसे हैं आप लोग आईए आज हम अपने जर्णल एंट्री वाले चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं बच्चों मैंने आपको पांच जर्णल सिखा दी थी याद है आपको इलैवंद के प्यारे बच्चों याद है आपको और आज हम उसी जर्णल एंट्री चैप्टर को और आगे बढ़ाते हैं उसके बेस को और आगे लेके चलते हैं आईए बच्चों मेरे साथ देखते हैं ज जी बच्चे मैंने आपको बच्चों पांच जर्णल क्लियर कर दी ती जितना मुझे याद है आपको यादूना चाहिए आप सोल्ड गूट्स टू शाम तक की बात बच्चे हुई थी और मैंने उसकी जर्णल एंट्री आपको बताई थी कि दो अकाउंट इंपेक्टिड होंगे एक शाम अकाउंट और दूसरा सेल्स अकाउंट जर्णल हमने कर ली थी सिक्स्ट एंट्री भी आगे बच्चे क्या शाम रिटरंड 20% of the goods शाम ने क्या किया जो माल मैंने उसको बेचा था उसने उसका 20% माल वापिस कर दिया ठीकर बच्चे हमने क्या सीखा बच्चे सेल परचेज सेल रिटर्ण परचेज रेटर्ण परचेज रिटर्ण वाइट और गूर्ट शब्द का इस्तेमाल जर्णल में नहीं करना स्टॉक शब्द का इस्तेमाल भी नहीं करना हमने माल बेचा था सेल क्रेडिट किया अब बिका हुआ माल बच्चे जब वापिस उठा रहे हैं जब हमारे पास सेल का रिटर्न आ रहा है तो हमारे लिए बुक्स में इंपक्ट आएगा एक एक अकाउंट पे सेल रिटर आ जाएए तो पहला जो मेरा अकाउंट इंपक्टिड हो रहा है वो है सेल्ज रिटर और दूसरा जो बच्चो मेरा अकाउंट इंपक्टिड आ जाएगा यहां पे वो आ जाएगा श्याप सोचिए सेल रिटर मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ बच्चे चाहे ट्रैडिशनल क्लासिफिकेशन के हिसाब से कर लो जर्नल कोई फरक नहीं पड़ता चाहे अकाउंटिंग इक्वेशन कॉनसेप्ट के हिसाब से कर लो बच्चे ठीक है मौडरन अप्रोच तब भी कोई फरक नहीं पड़ता जैसे मरजी कर लो ठीक है पर मेरे हिसाब से आप मौडरन के हिसाब से कर लो बच्चों को थोड़ा कमफटेबल लगता है उसके अंदर लेकिन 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 मैं आपसे ये नहीं कह रहा कि ट्रैडिशनल अप्रोच को छोड़ो दो बच्चे एक्चुली में तो अकाउंटेंसी की क्लासिफिकेशन वहीं पर ही है रियल परसनल और नॉमिनल ठीक है तो जैसे आप वो कमफट लगे वैसे करें आना हमें दोनों तरीके से चाहिए तो सेल रिटर्न मेरे पास बुक्स के अंदर अकाउंट के अंद सेल रिटर्न अकाउंट डैविट करो एक बात दूसरा अकाउंट कौन सा इमपेक्टिड अ श्याम, जब मैंने श्याम को माल बेचा था तब उस समय श्याम कौन बन गया था मेरे बिजनस का बचे डैठर अब उस डैठर ने मुझे क्या कहा, सर अपना सामान वापस ले साम का मेरा डेक्टर डिक्रीज हो रहा है तो वड़ु या वड़ु ऐसे कि मेरी एसेट्स कम हो रही है और बच्चे एसेट्स कम होंगी तो क्या करना पड़ेगा क्रेडिट जर्नल आपके सामने है सेल्स रिटर्न अकाउंट डेबिट टू शाम एक बात जर्नल दो यह बन है यानि कितने का माल वापिस कर रहा है मझे हो चौदा सूर्पे का तो जर्नल एंट्री क्या बन जाएगी सेल्स रिटर्न अकाउंट डेबिट टू श्याम चौदा सूर्पे का माल मेरे पास वापिस आ गया वर्द पॉइंट क्लिर वच्चे चलिए नेक्स्ट सेविन्थ ट्रांजेक्शन रिटर्ण गूट्स टू राम अब हम माल वापिस कर रहे हैं अब हम माल वापिस कर रहे हैं जब हमने खरीदा था तो मेरी परचेज रही होगी अब खरीदा हुआ माल जब मैं उसको वापिस कर रहा हूँ तो मेरे बिजनस के लिए बिच्चे क्या हो गया, purchase, return, तो दो account impacted हो गई, एक account, RAM, दूसरा account, purchase, return, एक account RAM, दूसरा account, purchase, return, कर ठार्न राम को चब मैं माल वापिस कर रहा हूं तो पहली बात जब उसे खरीदा था राम से खरीदा था नए राम कौन बन घ्याता मेरे ग्राषि fellas हुत तो अब मैं उसको माल वापिस कर रहा हूं मैं उसको माल वापिस कर रहा हूं तो कही न कहीं मेरे biznes के creditors क्या और बच्चे डिक्रीज्सômचे लाइबिडिटी इस क्या रही है डिक्रीज्स प। लाइबिडीडीडीज nearest personalized क्या डेबिट, लाइब लेटे साम हो तो क्या करता होंगे, डेबिट, तो इस तरह से creditors की value यानी खुरीदा हुआ माल वापिस कर रहे हैं तो second account जो impacted होगा वोगा purchase का return और purchase return खरीदा हुआ माल वापिस हरीदा हुआ माल वापिस स्टॉक reducing asset reducing asset reducing to क्या कर दूम उसको credit तो general entry यहाँ पर बन जाएगी मेरे पास राम account debit to purchase return account this is the transaction number seven दने बच्चे एक राम अकाउंट इंपक्टिड रुगा क्रेडिटर का और दूसरा पर्चेस रिटर्न एसेट्स का रिद्यूस एसेट्स रिद्यूस्ट तो क्रेडिट इस इस एक्जाम्पल नुम्बर सेविन ओके नाव एक्जाम्पल नुम्बर एट पॉसेंट फ्रॉम हरीश अपनाइन नाम लिग देविटे मैं जर्नलें इंट्री के अंदल ध्यान से देखो जड़ा थेना परचेस्ट फर नीचर हमने फर्नीचर खरीदा पहला अकाउंट फर्नीचर पहला अकाउंट बच्चे फर्नीचर दूसरा अकाउंट हो रही है बढ़ रही है तो asset का बढ़ना मतलब क्या कर दू हुँ में इसको debit पहली बात दूसरी बात जो cash है अगर में माल खरीद रहा हूं तो cash मेरा क्या हुरहा है रिडिऊस एसे ट्रीडिऊ करेंगे क्रेडिट यहां पर बच्चे एक मिस्टेक आप लोग कर सकते हैं मैक्सिमम बच्चे करते हैं कि सर सर ये तो पार्टी नेम भी गीवन है सर तो पार्टी नेम गीवन है सर उसको इगनोर क्यों कर रहे हो वैसे तो आप चिला चिला के कहते हो कि पार्टी नेम गीवन है तो भी और जब transaction cash में ही हो गई है तो आप party के name को record करके क्या करोगे पार्टी के name को उस case में ignore करना पड़ेगा यानि की जरूर आपने सामान हरीश से खरीदा है छोड़ दो ठीक है पार्टी के नेम का कुछ नहीं करना तो पहली पहला अकाउंट फर्नीचर एंड दूसरा अकाउंट कैश दाट्स इट नेक्स्ट सोल्ड मशीनरी फोर कैश 48,000 टू हरीश हमने मशीन बेच दी है कितने की मशीन बेच दी है 48,000 रुपे की कैसे कैश में तो अब ट्रांजेक्शन पर क्या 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 इंपेक्ट पड़ेगा बच्चो कौन-कौन से अकाउंट एक कैश अकाउंट मशीनरी मशीनरी अकाउंट ठीक है और हला कि यहां पर भी पार्टी नेम लिखा हो पर मैंने जैसा कि आपको बताया कि इग्नोर करेंगे पार्टी नेम को यहां पर आप बस में बात देखो कैश एंड मशीन कैश एसेट बढ़ रही है क्या कुरू बच्चे डैपिट सेकिन मशीन एसेट रिडियू जो रही है घट रही है क्या करें क्रेडिट पस हो गया सिंपल कैश अगाउंट डैपिट टू मशीनरी जैसा कि आपको मैंने नरेशन में कह रहा है कि एक नरेशन भी लिखनी जरूरी है तो लिख देंगे ना बींग दा मशीनरी पर चेस फॉर कैश बस कुछ भी सिर्फ नरेशन इस बात को रेफलेक्ट करने चाहिए कि आपकी जो जर्नल बनी है वो क्या है उसका रीजन क्या है कैश डैबिड क्यों है मशीन क्रेडिट क्यों है बस उस ट्राजेक्शन को आपने लिख दिया है पर चेस्ट फरनीचर फ्रॉम राम पर कर सकते हो दूसरा राम अकाउट एक फरनीचर अकाउट दूसरा राम अकाउंट फरनीचर इस सकते हो आप assume cash नहीं कर सकते हो, assume क्या party name given है, बच्छा credit transaction हुई है न, तो second account आपका impact हो रहा है, राम, राम कौन बन गया आपके business का, obviously sir, creditor liability बढ़ रही है, credit कर दो, जर्नल क्या बने की बच्छे, furniture account debit to RAM account, इस तरहां से हमने इस transaction को perform करना है, आ जाए आगे, next one, sold, sold machinery to sham 4 रुपीज 7,000, आपने sham को machinery बेची है, 7,000 रुपे की, एक account, machine, दूसरा account, sham, sold machinery to sham, ठीक है, machinery बेच रही हो, तो asset तो जारी बच्छे, कम, credit, किस को बेच रहे हो, sham को, sham कौन बन गया, business का, देंदार, machine बेच ओगे, तो sham कौन बन जा बच्छे, business का, देंदार, debtor, debtor बन गया, debtor कौन, asset बढ़ रही है, क्या करे, debit, journal, sham account, debit to machine, simple, ये बन गया, आपकी transaction, journal entry बन गया, sham account, debit to machinery account, got the point, चलिये, next, received from sham, on account, rupees, 5000, received from sham, on account, rupees, 5000, पहला, दूसरा, received from sham, on account, rupees, 5000, पहला impact क्या पड़ेगा, देखो, आपको sham से 5000,000 रुपे की receiving हुई है, simple सी बात है, पहला account impacted पड़ेगा, impact होगा, cash account, पैसा आ रहे, किस से आ रहे है, शाम से आ रहे, कितना आ रहे, 5000,000 रुपे आ रहे, तो cash asset बढ़ रहे है, तो क्या करें, debit, और दूसरा, शाम से पैसा आ रहे है, जाम से पैसा रहा उवे तो इसका मतलब शाम से पैसा लेना होका तभी आ रहा है ना शाम से पैसा तो शाम कॉन था बिसनस का बिसनस का सर टाव डैटर था देंदार था और अब उस एक में लिख भी दूँ ही घेक्टर था अब उसने पैसा दे दिया तो एसेट क्या हो रही बिजनस की रिड्यूज हो रही है और क्योंकि आप दे दिया वेटा तो पांच आर्फे दे तो कही न कहीं मेरे देंदा रेड्यूस ओगे तो क्या करें इसको क्रेडिट ठीक है asset reduce दो क्या करें credit general entry क्या बन जोड़ेगी cash account debit to sham account Chesh account debit to sham account being the cash received from shop ठीक हो क्या next received from contam on behalf of ram rupees 5000 received from आपके पास कैश तो आ रहा है यह तो पक्का है रिसीवड फ्रॉम शाम ओन बिहाफ ओफ राम देने आपको कौन आ रहा है शाम लेकिन किसके बिहाफ पर देने आ रहा है राम के बिहाफ पर यानि आपने पैसा लेना किस से था राम से लेकिन आपको सिर्फ देने कौन आया है शाम सो रिसीवड फ्रॉम शाम एक तो पक्की बात है कि सर्क कैश अकाउंट इंपक्टिड होगा एसेट बढ़ गई क्या कर दू डेबिट ये तो पक्की बात है कि क्या कर दू बच्चे डेबिट कैश अकाउंट को क्या करदू डेबिट और दूसरा आपने लेना किस से था पैसा राम से लेकिन देने कोन आया है शाम आप बुक्स में किस को रेकॉर्ड करोगे किस के नाम को रेकॉर्ड करोगे उस इनसान के नाम को जो आपको सिर्फ पैसे पकड़ाने आया है या उस इनसान के नाम को जिसके बिहाफ पे या जो आपक जुआ आपका एक्चुली में देनदार था उसके नाम को रिकॉर्ड करेंगे ठीक है यह तो शाम तो एक जरिया है जा रहा था लो जी सर मैं राम के पैसे लेके आया हूं यह लो रख लो यह वह बात ही ना कि तर राम ने मुझे पैसे दी है आपके नाम के लो रख लो तो इस का Akauje राम कौन था मेरे बिजनस का देटर होगा तभी तो तो डेटर कौन एसेट एसेट क्या होगे है रिडियूस क्रेडिट तो ज्रेटर क्या बंजहेगी पच्छेए cash account debit to RAM cash account debit to RAM यह होगी हमारी journal entry cash का बढ़ना RAM नाम के debtor का reduce हो जाना ओके next paid salary to Mr. Savak Ram रुपीज 5,000 सेवक Ram को 5000 रुपे salary पे कर रहे हो सेवक Ram ने आपकी सेवा करी होगी है ना salary बनती है तर बेटा पहला account तो पकी बात है आपको ये समझ में आई किया होगा सर पैसे दे रहे है सर cash asset सर asset reduce और ये सर credit पकी बात है यहां तो कोई शक नहीं है इतना तो आपको पका पता चली गया लेकिन अब बात बचती है दूसरी सर salary पे भी ध्यान जा रहा है सेवक राम अगर debit करते हो तो सेवक राम के नाम पे debit के 5000 रुपे खड़े हो जाएंगे क्या सेवक राम ने वो 5000 रुपे आपको वापिस करने है सोचो करने है नहीं उसका हक था उसने आपके लिए काम किया उसकी salary थी उसका right था वो लेना तो आपने दिया तो सेवक राम को कोई advance पैसे थोड़ी पकड़ाएं बेटा जो उसके नाम पे debit कर दें कोई advance पैसे नहीं पढ़ाएं आपने उसको payment करनी थी simply आपने उसको payment करी है तो बेटे उसके नाम पर आपने उसको कोई advance payment नहीं करी है इसलिए आपका सेवक राम का नाम का लेजर नहीं खुलेगा कौन सा खुलेगा सेलरी अकाउंट होगा ठीक है आपके लिए बिजनेस के expense है और expense क्या रहे हैं बढ़ रहे हैं तो क्या करेंगे debit तो journal क्या बनेगी salary account debit to cash account salary account debit to cash account what the point ठीक है बच्चों यह हो गई आपकी 14 एंट्री ध्यान रखना बिलकुल भी भूल के भी यहां सेवक राम को मार दो क्रॉस क्योंकि सेवक राम को डेबिड करने का एक ही मतलब निकलेगा कि वह आप चाहते हो आप ऐसा मानते हो कि वह आपके बिजनस का डेटर है डेटर है क्या आप उसके नाम को डेबिड नहीं कर सकते हैं आप सेलरी अकाउंट डेबिड करोगे जो कि आपने किया है ओके लास्ट फॉर टुडेइज लेक्चर रिसीव ड्रेंट फ्रॉम भगवान लो जी भगवान को किराये पे दिरखा आपने मगान बड़ी बात करते हैं हैं कैश अकाउंट जो है ना एसेट जो है ना सर बढ़ रही है सर उसको तो करो डेबिड इसमें तो कोई दोर आए नहीं है दूसरा आपके दिमाग में दो बाते चलेंगी एक सर रेंट क्रेडिट करें क्या और दूसरा सर भगवान को क्रेडिट करें क्या तो बच्चे भगव था आपने उसको अपनी कोई building कोई प्रमेसिस उसको rent पे दी थी आज उसने आपका किराया दे दिया आपका right बनता किराया लेना भाई आपने बिल्डिंग दे रिखिया उसको आपका right बनता उससे किराया लेना तो बगवान को अगर credit कर दिया तो क्रेडिटर बढ़ा लोगे तो वापस भी करने पड़ेंगे पैसे पर अपने का तो करने नहीं है इसलिए बगवान को इगनोर करो और रेंट को हाइलाइट करो और रेंट क्या बनेगी बच्चे बिजनस की रेवेन्यू क्या हो रही है इंग्रीज क्या करें ग्रेडिट तो क्या बन जाएगी कैश अकाउंट डेविट टू रेंट अकाउंट रेंट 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 रेवेन्यू बढ़ रहा है कैश एसेट बढ़ रही है कैश एसेट बढ़ रही है तो डेविट रेंट रेवेन्यू बढ़ रहा है तो क्रेडिट है ठीक है बच्छे हो गई दस ट्र रहां खा कोई भी डाउट आता है इन दस ट्रांजक्शन में तो आप मुझे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं मैं जरूर कोशिश करूँगा मैक्सिमम कुछ भी आपके लिए जो पॉसिबल हो पाएगा मैं जवाब आपको कमेंट बॉक्स में जरूर दोगा और आप मेरे नमबर पर कॉल भी कर सकते हैं ठीक है बच्चों चलिए मिलते हैं आप से अगले लेक्चर में